alubaigankisabji एक बार इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो मेहमान क्या आप भी उंगलियां चाटते रह जाएंगे। बहुत ही आसान तरीके से बनाने वाले हैं और इतनी ज़्यादा मज़ेदार लगती है कि बिना भूख चार चार रोटियां खा जाएंगे। उसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए बैंगन। तो बैंगन कुछ इस कलर की लीजिएगा जिसमें बैंगनी और ग्रीन दोनों कलर होते हैं ना, तो ये वाले बैंगन एक तो खाने में बहुत टेस्टी होते हैं, साथ ही साथ इसमें बीज भी बहुत कम होता है। फ्रेश बैंगन ले लिए हैं तीन बड़े साइज़ के। आपको कितनी सब्जी बनाना है उसके अकॉर्डिंग आप बैंगन और आलू ले सकते हैं। आलू मैंने कम लिया है, एक ही आलू लिया है। एक बार इसमें कट लगा के देख लेंगे कि अंदर से ठीक तो है। देखिए बीज भी बहुत कम निकला है, अंदर से हार्ड होता है तो इसमें पानी भी बहुत कम होता है, तो ये मतलब पानी जैसा नहीं लगता है। कुछ सब्जियां होती है फीकी फीकी लगती है, इस बैंगन की सब्ज़ी बहुत ही बढ़िया लगती है। मोटे मोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। साथ ही साथ यहाँ पे लिया है मैंने आलू। बस जिस तरीके से बैंगन काटा है उसी तरीके से आलू कट करना है, लंबा लंबा पतला पतला। अच्छा एक चीज़ आपको बताती हूँ, सब्जी का जो साइज़ होता है ना, शेप होता है, उससे भी टेस्ट पर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। तो मैं कुछ इस तरीके से सब्ज़ी काटती हूँ, आप जैसे भी कट करते हैं कट कर लीजिएगा। धो लेना है, ज़्यादा टाइम मत लगेगा आपको बनाने में। बाद में आप बनाने वाले हो तो इसको पानी में डाल कर रखिएगा, नहीं तो ये काले पड़ जाते हैं। अभी एक कढ़ाई लेना है, एक छोटा सा चम्मच ऑयल डालेंगे, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं, और उसमें डाल देना है हमारे आलू बैंगन। आलू बैंगन डाल देंगे, अच्छे से इसको मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद हमें इनको बढ़िया से ढक देना है और बीच-बीच में चलाते हुए हमें इनको तल लेना है। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, चार से पाँच मिनट लगेंगे और उसमें बढ़िया से ये सॉफ्ट हो जाते हैं। तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। इस तरीके से सब्ज़ी एक बार बनाकर देखिएगा, बहुत टेस्टी बनती है। मेहमान आते हैं और आपको समझ नहीं आ रहा क्या बनाएं, तो सादा सी alubaigankisabji को इस तरीके से बनाकर खिलाएंगे ना तो वो आपकी बहुत तारीफ़ें करेंगे। यहाँ पर प्याज लेना है, अदरक लहसुन लेना है। प्याज थोड़ा सा बड़ा साइज़ का लीजिएगा, दरदरा सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है बिना पानी के। साथ ही हमें लेना है एक टमाटर और साथ में ली है मैंने एक हरी मिर्च और थोड़ा सा मूंगफली दाना। इससे बहुत ही बढ़िया सी ग्रेवी बनकर तैयार होती है। इसको भी अच्छे से पीस लेना है। दूसरी तरफ देखिए बैंगन बढ़िया से हमारे तल चुके हैं, आलू भी सॉफ्ट हो गए हैं। तो आप एक बार चेक कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने उठा करके देखा तो हमारा बैंगन आलू दोनों अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। बहुत ज़्यादा नहीं, मतलब हाफ डन से थोड़ा सा और ज़्यादा, अगर सिक्सटी सेवेंटी परसेंट हो गया तो बस काफ़ी है। बाकी का हम इसको ग्रेवी में पकाएंगे। अभी कढ़ाई खाली की, एक बड़ा चम्मच ऑयल गरम करा, राई जीरा हींग डालना है, साथ में थोड़े से मेथी के दाने। उसके बाद यहाँ पर एक तेज़ पत्ता डाल देंगे। इसे सब्ज़ी में ना एक तो लुक भी बहुत बढ़िया आता है, साथ ही खुशबू और टेस्ट ना मतलब शाही सब्ज़ी वाला आ जाता है। आप नॉर्मल सी सब्ज़ी में अगर तेज़ पत्ता डाल दें तो उसका लुक और टेस्ट दोनों ही अलग हो जाते हैं।
अच्छे से जब भुन जाएंगे तो हमें डाल देना है यहाँ पर प्याज का पेस्ट और बस इसको अच्छे से भून लेना है। अच्छा, कई बार ऐसा होता है ना कि अगर आपको प्याज पेस्ट में नहीं बनाना है तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर प्याज को बारीक बारीक कट करके भी डाल सकते हैं। देखिए यहाँ पे बढ़िया सा आ गया है कलर। तो बस अब हमें यहाँ पे ऐड करना है मसाले। तो मैंने यहाँ पर नॉर्मल जो मसाले हम ऐड करते हैं वही डाले हैं, मिर्ची, धनिया, हल्दी, गरम मसाला और थोड़ा सा पानी। बिल्कुल पहले थोड़ा सा पानी डाला तो देखिए यहाँ पे सारा का सारा पानी एब्सॉर्ब हो गया है। अब हमें बनानी है इसकी ग्रेवी। तो मसालों को बढ़िया से फुलाना है, अच्छे से ऑयल सेपरेट हो जाए उसके लिए थोड़ा सा मतलब लगभग आधा से एक कटोरी हमें यहाँ पे पानी डालना है और इसको बढ़िया से पकने देना है जब तक कि ऑयल सेपरेट ना हो जाए, मसाले सारे फूल ना जाए। सब्ज़ी की एक खासियत होती है, जितना आराम से उसको पकाएंगे ना उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। मैंने यहाँ पर कसूरी मेथी की जगह फ्रेश वाली मेथी का यूज़ किया है। सर्दियाँ आ गई हैं, बैंगन, टमाटर, मेथी सारी चीज़ें एकदम फ्रेश फ्रेश आने लग गई हैं। तो बस धो करके बारीक कट करके इसको डाला। यहाँ पर मसाले ने भी ऑयल सेपरेट कर दिया है और आप रंगत देख सकते हैं मसाले की, कितना बढ़िया सा कलर आ गया है। ढक कर के मैंने इसको और पकाया था और उसके बाद ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा यहाँ पर कलर आ गया है और ऑयल भी सेपरेट हो गया है, मेथी भी अच्छे से भुन गई है। बस अब ऐड कर देना है टमाटर वाला पेस्ट। टमाटर वाला पेस्ट डालेंगे, साथ ही ऐड कर देंगे यहाँ पर नमक और बस इसको भी अच्छे से हमें पकाना है और बढ़िया से चलाते हुए पकाइएगा, ढक सकते हैं आप बीच बीच में। और अगर आपको दूसरे काम है तो इसी बीच आप दूसरे काम कर लीजिएगा। और सब्ज़ी की एक यही खासियत होती है, बनती भी रहती है, साथ में ढेर सारे काम भी होते रहते हैं। तो बस यहाँ पे देखिए ये भी ग्रेवी हमारी बहुत बढ़िया से पक चुकी है, सारे मसाले अच्छे से पक गए हैं। बस अब हमें क्या करना है, यहाँ पे ऐड कर देना है हमारे तली हुई सब्ज़ी, टमाटर और सॉरी बैंगन और आलू, दोनों चीज़ों को ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद इसको मिक्स करेंगे। अच्छा, अगर आप चाह रहे हैं कि आलू बैंगन की ड्राई सब्जी, ड्राई जो मसाला और सब्ज़ी होती है वो खाना है ना, बस दो मिनट तक इसको पका लीजिएगा। ऊपर से हरा धनिया डालेंगे और एकदम ड्राई जो alubaigankisabji होती है ना वो ये बन करके तैयार हो गई है। बट आज मैं बना रही हूँ इसको थोड़ा सा ग्रेवी में, तो मैं उसके लिए थोड़ा सा यहाँ पे पानी डालूंगी और जितनी आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप पानी डाल दीजिएगा। मुझे इसको बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना था, एक से डेढ़ कटोरी मैंने पानी डाला ताकि उबलने के बाद कुछ इस तरीके का टेक्सचर रह जाए। उसके बाद इसको ढक दिया और अच्छे से इसको तीन चार मिनट के लिए उबाल लिया था। और ठंडा होने के बाद ये देखिए एकदम मतलब होटल, रेस्टोरेंट और शादी में बनने वाली आलू बैंगन की मसालेदार जो सब्जी होती है बस वही ये बनकर तैयार हो गई है। खाने में बहुत टेस्टी लगती है, इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।